आप देख रहे हमारी खास पेशकश वेधर अपडेट और आज की मौसम का हाल जानने से पहले मेरी और मार्केट आम्स टीवी की ओर से आप सभी को धंतेरस की हादिक शुब कामना है जान लेते हैं आज की मौसम का हाल कैसा देखने को मिलेगा क्या धंतेरस के दिन आपको कहीं बारिश तो प्रेशान नहीं करने वाली सुना चांदी खरीदने से जान लेते हैं तो पहाडी राज्यों में शुमार उत्राखंड और हिमाचरी प्रदेश के साथ केंदर शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में हो रही वर्वारी ने मैदानी इलाकों पर प्रभाव डालना शुरू कर दिया है पहाडों पर हो रही वर्वारी के चलते ही दिल्ली एंसियार समेत पूरे उत्तर भारत में लगातार ठंड में इजाफ़ा हो रहा है मंगलवार सुबावी अन्य दिनों की तुरूना में दिल्ली एंसियार में अधीक ठंड महसूस की गई गरों से बाहर निकले जैकिट और स्वेटर पहने तक लोग नजर आ रहे हैं तो महिलाओं ने भी ठंड से बचने के लिए शौल आदी का सहरा लेना शुरू कर दिया है मौसम विबाग के अनुसार मंगलवार को दिन बर आस्मान साफ रहेगा और चटक दूप निकलेगी इसके साथ दिल्ली एंसियार में मंगलवार सुबा दूंद भी चाही रही लेकिन आट बजे के बाद दूप के असर कम हो गया थोड़ा वही मंगलवार को दिल्ली में अधिक्तम ताकमान 30 डिग्री सेल्सियस और नियूंतम ताकमान 15 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना व्यक्त की गई है बारतिय मौसम विज्ञान विबाग के मताबिक दिल्ली एंसियार में लगाता ठंड में इजाफा हो रहा है इस दौरान नियूंतम ताकमान 14 डिग्री से भी नीचे आ गया है सोमवार को इस सीजन का सबसे कम नियूंतम ताकमान दर्ज हुआ ठंड में इजाफे का दौर योही जारी रहने की संभावना है वही सोमवार सुबा दिल्ली में अच्छी ठंडक का एहसास हुआ था पार्क में सेर के लिए जाने वालों को खास तोर पर ठंड लगी हाला कि दिन में धूप खिली रही थी और दिन बर आस्मान भी साफी रहा था अधिक्तम तापमान से 1 डिग्री कम 31.2 डिग्री सेल्सियस जबकि नूतम तापमान समाने से 2 डिग्री कम 13.6 डिग्री सेल्सियस दर्च किया गया था और हवा में नमी का सत्थ 37-93 परतिशत रहा था तो ये था आज के मुस्मकाल अगर आप दिल्ली वासी है दिल्ली में रहते हैं तो आज आपको थोड़ी ठंड और जादा मैसूस हो सकती है सुबा के वक्त भी देखने को मिली ही होगी अगर आप सहर के लिए निकले होंगे और अब भी महसूस हो सकती है तो गरम कपड़े पैने शौल्ट स्वेटर का सहरा ले क्योंकि पहाड़ों पर जो बर्फबारी हो रही है उसका असर अब मैदानी इलाकों पर धीरे धीरे और देखने लगेगा फिलाल अभी के लवस्त नहीं नमस्कार